स्टूडेंट नमस्कार, स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षा नौवीं के हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। इसमें प्रश्न और उत्तर दोनों हैं। ये क्वेश्चन लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा प्रोवाइड कराए गए हैं आपकी परीक्षा के लिए, और ये प्रश्न इतने इंपॉर्टेंट हैं कि इन्हीं में से लगभग सारे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये video ka part थर्ड है। इससे पहले हमने दो पार्ट और बनाए हैं जिनमें हमने आपकी जो यूनिट है Bridge course वाली यूनिट और पत्र लेखन, निबंध लेखन, और जो आपकी अदर यूनिट है हम देख सकते हैं ब्लूप्रिंट में। ब्लूप्रिंट में आप देख सकते हैं Bridge course है जो आपका इकाई क्रमांक नौ, ब्लूप्रिंट का इकाई क्रमांक नौ, और पत्र लेखन इकाई क्रमांक सात, निबंध लेखन इकाई क्रमांक आठ। ये हमने फर्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लिए थे और अपठित बोध हमने सेकंड वीडियो में डिस्कस कर लिया था। तो ये आप दोनों वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई होगी या फिर आप चैनल प्लेलिस्ट पर जाके देख सकते हैं। और साइंस के और सोशल साइंस के भी प्रोवाइड करा दिए गए हैं और अदर सब्जेक्ट के भी सबके प्रोवाइड करा दिए गए हैं क्वेश्चन और आंसर उसके साथ में, तो आप वहाँ पर जाके चैनल प्लेलिस्ट पर वहाँ से सभी देख सकते हैं। तो चलिए आज हम देखेंगे गद्यखंड। गद्यखंड जो आपका इकाई क्रमांक दो है ब्लूप्रिंट का, इसमें से तेईस अंक का पूछा जाएगा और यहाँ पर अंकों का विभाजन किस प्रकार से है। वस्तुनिष्ठ पाँच अंक का होगा, दो अंक के तीन प्रश्न होंगे और चार अंक के तीन प्रश्न होंगे। तो इस प्रकार से आपके टोटल तेईस अंक इससे बनते हैं इस इकाई से, गद्यखंड से। तो इसमें हम सभी प्रकार के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि सभी विषय के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिलेंगे और आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। आज गद्यखंड लेकर आए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम कृतिका भाग एक, भाषा बोध, पद्यखंड ये सभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं गद्यखंड, और गद्यखंड से जो क्वेश्चन आपके बन सकते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उनको सभी को डिस्कस करेंगे। देखिए आप देख सकते हैं इकाई दो है जो आपकी ब्लूप्रिंट की, और इसमें जो अंकों का विभाजन है वो किस प्रकार से है आप देख सकते हैं। यहाँ पर फिर से देख सकते हैं कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न एक अंकीय प्रश्न पाँच होंगे और दो अंक के तीन प्रश्न होंगे, चार अंक के तीन प्रश्न होंगे। इस प्रकार से टोटल छः क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे और तेईस अंक के होंगे। तो चलिए हम सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न एक अंक के जो होते हैं सही विकल्प, उसमें हम सबसे पहले देखते हैं। देखिए सही विकल्प देखते हैं। आपके जो क्वेश्चन, जो क्वेश्चन आने वाले हैं, यानी कि जो चैप्टर आने वाले हैं आपके इस बार, उसी के अनुसार ये हैं। जो चैप्टर हटाए गए हैं उनमें से क्वेश्चन नहीं है इसमें, ठीक है। जो आने वाले हैं उन्हीं के क्वेश्चन हैं। इसको आपको एक बार में पढ़ के याद कर लेना है, क्योंकि इन्हीं में से प्रश्न पूछे जाएंगे आपकी परीक्षा में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। जानवरों में सबसे बुद्धिमान समझा, बुद्धिहीन, यहाँ पर बुद्धिमान नहीं है, बुद्धिहीन है, बुद्धिहीन समझा जाने वाला प्राणी, तो ये गधा है, गधा को समझा जाता है। ऋषि मुनियों के गुण किसमें पहुंच गए हैं, तो देखिए इसका आंसर इसमें दिया गया है, सभी क्वेश्चन के आंसर इसमें दिए गए हैं।
तो इस क्वेश्चन का आंसर है गधे में, ठीक है। तो इसका आंसर आप देख सकते हैं कि ऋषि मुनियों के गुण किसमें पहुंच गए हैं, तो वो पहुंच गए हैं गधे में। उसके बाद देखते हैं थर्ड क्वेश्चन, अड़ियल का अर्थ होता है, तो अड़ियल का अर्थ होता है हठी, हठी व्यक्ति, ठीक है। उसके बाद फोर्थ है डांडा शब्द का अर्थ है, तो डांडा शब्द का अर्थ होता है ऊंची पहाड़ी से, ठीक है। बा नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। कुची कुची का अर्थ होता है दया दया। लिहासा में चाय में डाला जाता है, लिहासा में चाय में क्या डाला जाता है, तो मक्खन और नमक डाला जाता है। तो ये इसका सा ऑप्शन सही हो जाएगा। सेवेंथ है गद्य हमारी स्वाभाविक अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति है, रचना है, पद है, व्याख्या है, तो इसका आंसर आ जाएगा अभिव्यक्ति है, ठीक है। एकांकी में अंक होता है तो एक अंक होता है। रिपोर्ताज शब्द है फ्रांसीसी भाषा का, ठीक है। इस प्रकार से इतने सही विकल्प आप गद्य में से तैयार रखिए, कोई सा भी इनमें से पूछा जा सकता है। अब हम देखते हैं रिक्त स्थान। रिक्त स्थान के आप देखते हैं पहला वाला रिक्त स्थान दिया है, प्रेमचंद का जन्म खाली स्थान में हुआ, तो ये हुआ था बनारस में, वाराणसी। गधे का एक छोटा भाई भी है उसका नाम बैल है, ठीक है, तो इसमें बैल आ जाएगा। और उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, बैल का स्थान गधे से क्या होता है, नीचा ऊपर, तो ये आपको बताना है। देखिए इसमें आंसर दिया गया है, तो गधे का स्थान बैल से नीचा होता है, ठीक है, तो थर्ड का आ जाएगा आपका नीचा। तिब्बत में खालिस्तान कानून नहीं था, तो तिब्बत में हथियार कानून नहीं था। फिफ्थ है, तिब्बत में खेती की व्यवस्था खालिस्तान देखते हैं, कौन देखते हैं, तो ये मठ के भिक्षुक, मठ के भिक्षुक आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। सिक्स्थ में देखते हैं, डांडा ठोंदला खालिस्तान के लिए उपयुक्त है, तो ये डाकुओं के लिए उपयुक्त था, ठीक है। उसके बाद सेवन्थ क्वेश्चन है, पक्षियों के खालिस्तान सुंदर होते हैं, तो क्या होते हैं, पंख सुंदर होते हैं। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है, कृष्ण को खालिस्तान अच्छा लगता है, तो माखन अच्छा लगता था, ठीक है। पक्षी विज्ञानी सालेम अली थे। लेखक के सामने किसका फोटो है, तो लेखक के सामने प्रेमचंद का फोटो है। इलेवेंथ क्वेश्चन है, लेखक की दृष्टि खालिस्तान पर अटक गई है, तो लेखक की दृष्टि अटक गई है फोटो पर। प्रेमचंद जी खालिस्तान साहित्यकार थे, आदर्शवादी या यथार्थवादी, तो इसमें सही आंसर हो जाएगा यथार्थवादी। गद्य में व्याकरण का प्रयोग भी खालिस्तान से ग्रहण किया जा सकता है, तो इसका आंसर आसानी से ग्रहण किया जा सकता है। फोर्टीन देखते हैं, पात्रों के संवादों से प्रस्तुत रचना, तो ये होती है नाटक, और एकांकी में एक अंक होता है। इस प्रकार से आप सही इनके आंसर याद कर सकते हैं जो आपके विकल्प विकल्प थे और खाली स्थान थे। अब हम देखते हैं सत्य असत्य। तो सत्य असत्य में आप देख सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो इसमें देख सकते हैं जो पहला क्वेश्चन है, पगहे पतली रस्सी के थे, तो इसका आंसर असत है। दो बैलों, दो बैल एक माह तक कांजी हाउस में रहे, तो इसका आंसर असत है। झूरी काची के पास दो घोड़े थे, घोड़े नहीं थे बैल थे, तो इसका असत हो जाएगा। लिहाजा की यात्रा बहुत सुगम थी नहीं दुर्गम थी।
तो इसका असत्य हो जाएगा। फिफ्थ का है तिब्बत यात्रा के लिए अनुमति की आवश्यकता नहीं है, तो ये असत्य हो जाएगा, अनुमति की आवश्यकता है। तिब्बत में जाति पाति छुआछूत नहीं मानती, ये बिल्कुल सत्य है। परिंदों के पंख सुनहरे दिखाई देते हैं, तो इसका आंसर सत्य हो जाएगा। आठवां है सालिम अली हुजूम के पीछे पीछे चल रहे हैं, तो इसका असत्य है। पक्षियों की आवाज़ मधुर संगीत की तरह सुनाई देती है, ये बिल्कुल सत्य है। क्वेश्चन नंबर टेन है प्रेमचंद के जूते फटे थे, ये भी सत्य है। और इलेवन देखते हैं, वर्तमान परिवेश में लोग प्रदर्शन प्रेमी हैं, तो यह भी सत्य है। कहानी में किसी घटना, भाव, संवेदना आदि की मार्मिक व्यंजना की जाती है, तो ये सत्य है। और उपन्यास में जीवन का विशद चित्रण हो, नहीं होता है, तो ये असत्य है, बेहद चित्रण होता है। फोर्टीन देखते हैं, एक अंक वाला दृश्य काव्य एकांकी कहलाता है, तो ये सत्य है। गद्य काव्य कवितापूर्ण गद्य रचना है जिसमें गहन भावानुभूति होती है, तो ये बिल्कुल सत्य है। और आलोचना में रस रसानुभूति की बुद्धि प्रधान व्याख्या की जाती है, रसानुभूति की बुद्धि की प्रधान व्याख्या की जाती है, तो ये बिल्कुल सत्य है। तो ये सब आप कर लीजिए, ये सत्य असत्य है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम देखते हैं सही जोड़ियाँ। सही जोड़ियाँ आप देख सकते हैं यहाँ पर। कंजुर, तो कंजुर का हो जाएगा आपका बुद्ध वचन अनुवाद, तो इससे आप मिला लेंगे। पोथियाँ धार्मिक पुस्तक होती हैं, तो इसमें आप धार्मिक पुस्तक से मिला लेंगे। पुस्तकों के भीतर होना यानी कि पुस्तकों में रम जाना या पुस्तकों को पढ़ते समय उनमें डूब जाना। उसके बाद देखते हैं डांडा थुंदला की ऊंचाई, ये थी सोलह सत्रह हज़ार फीट, तो इससे आप मिला सकते हैं। डांडा क्या होता है, तो ये खतरनाक मोड़ होता है। और प्रेमचंद का जन्म हुआ था सन 1880 में, जन्म हुआ था 1880 में। और प्रेमचंद का नाम, उनका वास्तविक नाम धनपत राय था। और उनका उपन्यास कौन सा है, गोदान है। फटे जूते प्रेमचंद और परसराय जी व्यंग्य लेखक थे। तो इस प्रकार से सभी को आप मिला सकते हैं, बहुत ही सिंपल जोड़ी दी गई है, इनको याद कर लीजिए, इन्हीं में से कोई जोड़ी आपकी पूछ ली जाएगी। चलिए अब आगे देखते हैं। निम्न में से एक शब्द या वाक्य में उत्तर लिखना है, तो इसमें एक वाक्य लिखा है तो वाक्य में लिखेंगे। पहला क्वेश्चन है, लिहासा की ओर पाठ के लेखक कौन है? तो लिहासा की ओर पाठ के लेखक राहुल संस्कृत्यायन है। दूसरा क्वेश्चन है, लिहासा किसकी राजधानी है? तो ये तिब्बत की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, तिब्बत जाने का मुख्य रास्ता कौन सा है? तिब्बत जाने का मुख्य रास्ता नेपाल से तिब्बत का है। तो इसका आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे। क्षितिज का अर्थ क्या है? क्षितिज का अर्थ होता है जहाँ पर आसमान व धरती मिलते दिखाई देते हैं। सालेम अली की मदद किसने की? सालेम अली की मदद तहमीना ने की थी। उसके बाद उनकी सहपाठी का नाम क्या था? तो उनकी सहपाठी का नाम क्या था? तहमीना। हिंदी का उपन्यास सम्राट प्रेमचंद को कहा जाता है, तो इसका आंसर आप लिख सकते हैं। अमृत राय लिखित प्रेमचंद की जीवनी का नाम क्या है? तो अमृत राय लिखित प्रेमचंद की जीवनी का नाम कलम का सिपाही है। अंग्रेजी शब्द रिपोर्ट से निम्न किसका निकटता का संबंध है? तो ये रिपोर्ताज का है। आलोचना में किसके गुण दोषों की परख की जाती है? तो ये साहित्यिक रचना की। किसी विशेष स्थल पर यात्रा कर सजीव वर्णन किसी विधा में होता है? तो यात्रा वृत्तांत में होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, हिंदी पद्य साहित्य का इतिहास कब से प्रारंभ हुआ? तो इसका आंसर आधुनिक काल से। और हिंदी साहित्य के उपन्यास सम्राट कौन हैं? तो मुंशी प्रेमचंद हैं। प्राचीन काल में किस कला का अभाव था? तो प्राचीन काल में मुद्रण कला का अभाव था। आधुनिक काल में किस साहित्य का विकास हुआ है? तो गद्य साहित्य का विकास आधुनिक काल में हुआ है। गद्य साहित्य के अनेक रूप क्या कहलाए? गद्य साहित्य के अनेक रूप गद्य की विविध विधाएं कहलाई। उसके बाद हम देखते हैं दो अंकीय प्रश्न। देखिए गद्य गद्य खंड से आपके वस्तुनिष्ठ जितने भी बन सकते थे सभी जो आपके चैप्टर पूछे जाएंगे उनमें से हमने कंप्लीट कर लिए। तो एक अंक आप एक अंक के जितने भी क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम देखेंगे दो अंक के जो प्रश्न हो सकते हैं आपके इस गद्य खंड से। गद्य खंड यानी कि जितने भी चैप्टर पूछे जा रहे हैं आपके, ठीक है, उन्हीं से सभी से। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है दो अंकीय प्रश्न में तीस शब्दों में आपको लिखना रहना होगा या इसको। तो पहला जो क्वेश्चन है, गया ने बैलों को शरारत के लिए क्या सजा दी? तो इसका आंसर है, गया ने बैलों को शरारत के लिए बहुत मारा, उन्हें खाना खाने के लिए चिकनाई व चारा भी नहीं दिया, सूखा भूसा खाने के लिए दे दिया। तो इसका आंसर इस प्रकार से लिखेंगे, आंसर याद कर लेंगे। अब अगला क्वेश्चन है, नहीं हमारी जाति का यह धर्म नहीं है, कथन से हीरा का क्या आशय है? तो हीरा का आशय है कि स्त्री बच्ची आदि अर्थात औरत जात पर सींग मारना हमारी जाति का धर्म नहीं है, हमें उनका सम्मान करना चाहिए, उनसे प्रेम व सहानुभूति रखना चाहिए। तो इसका आंसर इस प्रकार से, गया भागते बैलों को क्यों नहीं पकड़ पाया? तो गया भागते बैलों को इसलिए नहीं पकड़ पाया क्योंकि वे तेजी से भाग रहे थे और गया को गुस्से से मार भी रहे थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, लिहासा की ओर यात्रा वृत्तांत लिखने का लेखक का क्या उद्देश्य रहा? तो लिहासा की ओर यात्रा वृत्तांत लिखने का लेखक का उद्देश्य यात्रा करते समय तिब्बत व नेपाल की दुर्गम पहाड़ियों से तिब्बत समाज की संस्कृति का सभी को परिचय कराना है। उसके बाद अगला है, तिब्बत की में यात्रियों के लिए कुछ आराम की बातें हैं, क्या बातें हैं? तो लिखिए, तिब्बत में यात्रियों को कुछ आराम की बातें हैं। यहाँ पर छुआछूत, जाति जाति पाति तथा पर्दा प्रथा नहीं थी। इस अपरिचित व्यक्ति भी आसानी से घर के घर के लोगों में घर के लोग अपरिचित लोगों से भी विश्वास कर लेते थे। आप अपने हाथ से मक्खन व सोडा डालकर चाय बना सकते हैं। तो इस प्रकार से उसमें कुछ दिया गया है विशेषताएं, किस प्रकार की विशेषताएं थी वहाँ पर। और इसमें देख सकते हैं, अब अगला क्वेश्चन है, तिब्बत की महिलाओं की क्या विशेषता है? तो तिब्बत की महिलाएं पर्दा नहीं करती, यानी कि पर्दा नहीं करती हैं और वे ईमानदारी से चाय बना देती हैं, अपरिचित पर भी विश्वास करती हैं।
उसके बाद प्रश्न सात, जाबिर हुसैन किस सन में मुंगेर से बिहार विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए? तो इसका आंसर है जाबिर हुसैन सन उन्नीस सौ सतहत्तर में बिहार विधानसभा परिषद के सदस्य निर्वाचित होकर वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे बिहार विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए। प्रातःकाल वातावरण कैसा दिखाई देता है? तो इसका आंसर इस प्रकार से लिख सकते हैं। देखिए सभी के आंसर आप देखते जाइए, सिंपल से क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन को पढ़ दिए, सभी के आंसर एक एक करके देखते जाइए, ठीक है। आप स्वयं पढ़ सकते हैं इनको और सभी क्वेश्चन को एक एक करके देखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, थर्टीन और फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, दो बैल आपसी प्रेम किस प्रकार प्रकट करते थे? तो इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, गया के घर हीरा और मोती ने स्वयं को अपमानित महसूस क्यों किया? दड़ियल व्यक्ति को देखकर क्या सोचकर बैलों के दिल कांप उठे? सॉल्यूशन भी साथ में है, सभी को आप साथ में ही याद करते जाइए तभी सही रहेगा, क्योंकि और भी सब्जेक्ट आपको पढ़ने होते हैं, सभी के आपको करने हैं कंप्लीट। और क्वेश्चन नंबर एटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी देख सकते हैं आप, नाटक, कहानी, उपन्यास के, के तत्वों को लिखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, रिपोर्ताज से आप क्या समझते हैं? तो रिपोर्ताज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रिपोर्ताज फ्रांसीसी भाषा का शब्द है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको आप याद रखना। चलिए अब देखते हैं हम चार अंकीय प्रश्न, जो भी आपके गद्यखंड से चार अंकीय प्रश्न बन सकते हैं। तो पहला है, इस पाठ के लेखक की भाषा शैली की चार विशेषताएं बताइए। तो इस पाठ के यानी कि किसी भी पाठ के बोल रहा है तो जो आपका चैप्टर होगा उसमें दिया जाएगा कि किस पाठ की आपको विशेषता बताना है लेखक की भाषा शैली। तो इसमें आप इसके अनुसार लिख सकते हैं जिसका भी पूछा जाए, जैसे कि उसमें दो बैलों की कथा के लेखक प्रेमचंद का पूछ लिया तो प्रेमचंद की भाषा शैली की आप चार विशेषता लिख सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड देख सकते हैं, प्रेमचंद के जूते पाठ के टीले शब्द का प्रयोग किन संदर्भ में अंकित किया गया है? तो इनका आप कर सकते हैं चार अंकीय प्रश्न में, लेकिन ज़्यादा संभावना है कि आपका कवि परिचय ही चार अंक में पूछा जाएगा इनसे, तो इनको फिर भी आप एक एक बार पढ़ लीजिए। और कवि परिचय याद रखिए प्रेमचंद, प्रेमचंद का और राहुल संस्कृत्यायन का। और ये क्वेश्चन भी आप देखते चलिए, सभी को एक एक बार पढ़ते चलिए और थोड़ा याद करते चलिए, हो सकता है इन्हीं में से क्वेश्चन पूछ लिया जाए। चलिए, और कुछ क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछे जा सकते हैं, जैसे कि पर्यावरण को बचाने के लिए आप क्या योगदान दे सकते हैं, ठीक है। तो ये वाले जो क्वेश्चन होते हैं जो आपके दैनिक जीवन से रिलेटेड होते हैं, और जैसे कि आप देख सकते हैं कोविड नाइन्टीन कोरोना बीमारी से बचने के क्या क्या उपाय हैं लिखिए। तो ये जो आपकी डेली लाइफ या दैनिक जीवन से रिलेटेड क्वेश्चन है कुछ पूछ सकते हैं। हाँ, अब देखते हैं जो बारहवां क्वेश्चन है, निबंध की परिभाषा, प्रकार व दो निबंधकारों के नाम, ये वाला क्वेश्चन भी आ सकता है। और कहानी उपन्यास में कोई चार अंतर, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहानी और उपन्यास में अंतर, ये आप कर लीजिए कंप्लीट। और इसका आंसर देखिए यहाँ पर लिखा है, नाटक एकांकी में अंतर, इसको आप देख सकते हैं।
और जीवनी और आत्मकथा में अंतर इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, सभी को आप कर सकते हैं कंप्लीट। और देखिए यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया था कि प्रेमचंद जी का साहित्यिक परिचय आपसे पूछ सकता है, तो किन बिंदुओं पर पूछेगा पूछेगा दो रचनाएं आपसे पूछेगा, भाषा शैली और साहित्य में स्थान। तो आपको रचनाएं, भाषा शैली और साहित्य में स्थान इस प्रकार से इसको याद कर लेना है। हरिशंकर परसाई जी का, ठीक है, इन इन दोनों का आपको याद करके रखना है। और अब देखते हैं हम गद्यांश, जो आपकी गद्यांश होते हैं जो आपको संदर्भ प्रसंग के सहित व्याख्या करने को मिलती है। तो ये जो गद्यांश है इनमें पाठ का नाम भी लिखा है आपको, इसमें सभी दिया है, यानी कि आंसर ही दिया है इसमें। तो ये आपका जो क्वेश्चन में लिखा रहेगा, यहाँ से आपको संदर्भ लिखना पड़ेगा। तो आपको संदर्भ लिखना है, सिंपल सा आपको पाठ का नाम लिख देना है और लेखक का नाम लिख देना है, यही संदर्भ होता है। पूरा आपको बाकी लिखने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। इतना लिख दीजिए, पाठ का नाम और लेखक का नाम। प्रसंग में आप लिख सकते हैं किस बारे में इसमें बता रहा है, और व्याख्या आप कर सकते हैं इसकी। तो इस प्रकार से आप कर लीजिए। और विशेष आपको जरूर लिखना है, विशेष के नंबर आपको मिलते हैं, ठीक है। सभी के नंबर डिवाइडेड रहते हैं, सभी के एक एक करके, सभी यदि आप पूरा लिखते हैं तभी आपको पूरे नंबर मिलते हैं। अब देखते हैं गद्यांश दो, इसका आप देख सकते हैं और इसका आंसर भी कर सकते हैं। और गद्यांश तीन, गद्यांश चार, और इस प्रकार से हमने आज गद्यखंड कंप्लीट कर लिया है। तो इस प्रकार से आप इतने क्वेश्चन कंप्लीट करके रखिए, इन्हीं में से कोई क्वेश्चन आपके वार्षिक परीक्षा में पूछ लिए जाएंगे। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और आप हमारे चैनल पर विजिट करके बाकी के जो सब्जेक्ट हैं आपके उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं। सभी के इसी प्रकार से आंसर सहित आपको सॉल्यूशन सहित आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो आप उनको भी स्टडी कीजिए ताकि आप अच्छे से अच्छे अंक आपके एग्जाम में हासिल कर पाएँ। Thanks for watching, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए।